Hello guys welcome to hindidevtuts मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त जय। तो गाइस इस video में हम देखेंगे part nine of H T M L tutorial series in Hindi. तो गाइस इस video में हम देखेंगे text formatting के बारे में। तो text formatting है क्या गाइस? तो text formatting ये है कि गाइस अपने अपने देखा होगा बहुत सारे वेबसाइट पे जो मेन हेडिंग होता है वो बोल्ड होता है, या फिर जो पैराग्राफ होते हैं वो इटलिक होते हैं। तो गाइस उसको बनाते कैसे, तो उसी टाइम पे हमको text formatting काम आती है। और गाइस इस video के एंड में मैं आपको स्टाइल टैग के बारे में भी दिखाऊंगा, तो प्लीज़ एंड तक ये video देखते रहिए गाइस। तो आइए स्टार्ट करते हैं, formatting सीखते हैं और उसके बाद स्टाइल टैग के बारे में जानेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं गाइस। तो गाइस पहले मैं आपको ये दिखाता हूँ कि कितने प्रकार के फॉर्मेट आते हैं टेक्स्ट के, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पे बोल्ड टेक्स्ट आता है, इंपॉर्टेंट टेक्स्ट आता है, या इटलिक टेक्स्ट आता है, एम्फेसाइज टेक्स्ट आता है, अंडरलाइंड आता है, इंसर्टेड आता है, मार्क आता है, स्मॉल आता है, डिलीटेड आता है, सुपरस्क्रिप्ट एंड सबस्क्रिप्ट आता है। तो इतने प्रकार के text formatting आते हैं। तो आई गाइज मैं इसका एक पहले तो आपको एक ओवरव्यू, एक सैंपल दिखा देता हूँ, उसके बाद मैं आपको सारे टेक्स्ट बताऊंगा कि इसके फंक्शंस क्या है, ये कैसे लुक करते हैं, कैसे दिखते हैं, ठीक है। तो गाइज मैंने यहाँ पे ऑलरेडी बना के रखा है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो बोल्ड टेक्स्ट कैसा है, इंपॉर्टेंट टेक्स्ट कैसा है, इटलिक कैसा है। यहाँ पे मैंने अंडरलाइन करके है, आप देख सकते हो यहाँ पे अंडरलाइन कैसा है, इंसर्टेड कैसा है, मार्क्ड कैसा दिखता है, स्मॉल कैसा दिखता है, डिलीट कैसा दिखता है, सुपर एंड सबस्क्रिप्ट। तो गाइज आइए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे आपने एक ओवरव्यू देख लिया, तो अब स्टार्ट करते हैं गाइज कि ये कैसे बनाते हैं, ठीक है। तो गाइज मैं पहले तो इसी इसके नीचे स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो आइए गाइज स्टार्ट करते हैं। तो गाइज पहले आता है बोल्ड टेक्स्ट। गाइस बोल्ड और इंपॉर्टेंट टेक्स्ट है वो दोनों सेम काम करते हैं, इसलिए मैंने और पे लिखा है, ठीक है। तो मैं आपको दोनों कैसे काम करते हैं वो दिखाता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे अपने लिखेंगे बोल्ड, बी खाली लिखना है, ठीक है। बोल्ड टेक्स्ट अपने को लिखना तो उसका जो फर्स्ट इनिशियल लेटर है खाली बी लिखना है, फिर इसको क्लोज कर देना है और बीच में आपको जो भी लिखना है, जैसे कि मैं लिखूंगा एच डी ई टी, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया। तो बोल्ड का खाली सिंपल है, आपको खाली बी यूज करना है और बी को क्लोज करना है, ठीक है। तो बी आपको इजीली याद रह जाएगा कि बोल्ड का जो बी है वो कैपिटल, वो इनिशियल लेटर जो बी है वही लिखना है अपने को खाली, ठीक है। और इंपॉर्टेंट टेक्स्ट में क्या करना है कि बी की जगह पे स्ट्रॉन्ग लिखना है। स्ट्रॉन्ग तो आपको याद रहेगा क्योंकि अपने अपने page पे आपको अगर कोई स्ट्रॉन्ग वर्ड बताना हो, मतलब कोई एकदम जैसे कि आपको चा, आप चाहे कि लोग इस वर्ड को देखें तो उसको स्ट्रॉन्ग टेक्स्ट के अंदर लिखना है। तो स्ट्रॉन्ग लिखना what is S T R O N G, और उसको फिर वापस क्लोज करना है। तो यहाँ पे भी मैं लिखूंगा एच डी टी, ठीक है। तो आइए गाइस देखते हैं इसका रिजल्ट कैसा दिखता है। पहले तो मैं सेव कर दूंगा और यहाँ पे रन करता हूँ।
तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये कैसे दिख रहा है, ठीक है। आप यहाँ पे पढ़ सकते हो H D T H D T दोनों सेम तरह के दिखते हैं, लेकिन खाली फ़र्क क्या है कि वो दोनों बोल्ड है, ठीक है। तो आइए गाइस नेक्स्ट देखते हैं। तो गाइस आपने देख लिया होगा कि बहुत ही ईजी है, मतलब खाली बी यहाँ पे बी को क्लोज करना, और अगर आपको इंपॉर्टेंट टेक्स्ट यूज़ करना हो तो खाली यहाँ पे स्ट्रॉन्ग लिखना और स्ट्रॉन्ग को क्लोज करना है। तो आइए अब देखते हैं इटलिक टेक्स्ट के बारे में। तो इटैलिक टेक्स्ट क्या होता है कि थोड़ा राइट साइड पे मुड़ा रहता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एग्जांपल दिखा रहा था आपको। यहाँ पे इटलिक इटलिक लिखने के लिए खाली आपको आई टैग लेना पड़ेगा, ठीक है। तो खाली आपको आई लिखना है और आई को क्लोज करना है। इटलिक का जो आई इनिशियल लेटर है उसको सिर्फ लिखना है, उसको क्लोज कर देना है। तो यहाँ पे मैं सेम लूँगा एच डी टी, ठीक है। और यहाँ पे और करके गाइस इटली इटलिक टेक्स्ट जो है, इटैलिक टेक्स्ट, उसका सिमिलर एक और भी है, उसको बोलते हैं एम्फेसाइज टेक्स्ट। इन दोनों में ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है, ठीक है। तो गाइस इसको आप इटलिक टेक्स्ट भी यूज़ कर सकते हो या एम्फेसिस टेक्स्ट भी यूज़ कर सकते हो। तो आप मैं आपको मैं एम्फेसिस टेक्स्ट का भी दिखा देता हूँ। तो गाइस एम्फेसिस टेक्स्ट का जो टैग है वो कैसे लिखते हैं कि एम्फेसिस जो है वो उसका जो फर्स्ट टू इनिशियल लेटर है ई एम, उसको आपको लिखना है, उसको क्लोज करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख लिखा ई एम, ठीक है, और यहाँ पे मेरे को एच डी टी मैं सेम लिखूंगा, और यहाँ पे सिर्फ ई एम का आपको क्लोज करना है। गाइस ई एम भी आपको याद रहेगा क्योंकि एम्फेसिस जो वर्ड है उसका खाली जो पहले दो लेटर्स है उसको ही लेना है आपको ई एम करके, ठीक है। तो गाइस इसका भी एग्जाम्पल अपने, इसका भी देख लेते हैं रिजल्ट। यहाँ पे मैं रिफ्रेश करूंगा एक और बार। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो कि एच डी टी जो बोल्ड है उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे ये जो दोनों है वो सिमिलर है, लेकिन थोड़ा राइट साइड पे झुका हुआ है। तो इसको गाइस इटलिक टेक्स्ट बोलते हैं, ठीक है। ये थोड़ा राइट साइड पे मुड़ा रहता है और थोड़ा अच्छा मॉडर्न लुक लगता है ये। और ये जो बोल्ड है वो तो आपने दिखाई है। तो गाइस अब नेक्स्ट देखते हैं। तो गाइस नेक्स्ट जो है वो है अंडरलाइन टेक्स्ट। इसके बारे में तो आपने सुना ही होगा, ठीक है। तो ये क्या करता है अंडरलाइन टेक्स्ट कि आपका जो भी वर्ड होगा उसके नीचे एक लाइन कर देगा, उसको अंडरलाइन कर देगा, तो लोगों को दिखेगा, लोगों को क्लियर दिखेगा। जैसा आपको अगर अपने वेब पेज पे फिलिंग इन द ब्लैंक्स लिखना हो तो आप ऐसे कर सकते हो, अंडरलाइन टेक्स्ट लेके कर सकते हो, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अंडरलाइन टेक्स्ट को कैसे लिखते हैं। तो अंडरलाइन टेक्स्ट को लिखने का बहुत ही जैसे अपने को बोल्ड का पहले इनिशियल लेटर लिया, जैसे इटलिक का पहले इनिशियल लेटर लिया, वैसे ही अपने को अंडरलाइन टेक्स्ट का यू लेना है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे यू ले लिया, उसको यू को क्लोज कर दिया। तो यहाँ पे मैं सिंपल लिख लूँगा एच डी टी, ठीक है। और यहाँ पे गाइस एक और है कि अंडरलाइन का जैसा सिमिलर एक और टेक्स्ट है जो है वो एक और टैग है जो है इंसर्टेड टेक्स्ट। तो गाइस इंसर्टेड टेक्स्ट भी वही वही काम करता है जो अंडरलाइन टेक्स्ट काम करता है। इंसर्टेड टेक्स्ट भी अंडरलाइन ही करेगा, अपने जो भी वर्ड लेंगे उसको अंडरलाइन ही करेगा ये। तो गाइस आइए स्टार्ट, आइए देखते हैं उसका कैसे लिखते हैं। तो यहाँ पे इंसर्टेड को लिखना बहुत ही ईजी है कि उसके जो पहले तीन इनिशियल लेटर है वो है I N S, उसको लिखना है और उसके बीच में अपना वर्ड लिखना है और उसको फिर क्लोज कर देना है, ठीक है। तो गाइस बहुत ईजी है, इंसर्टेड का जो है स्टार्टिंग लेटर, तीन जो स्टार्टिंग के लेटर है उसको ही लेना है आपको I N S, और उसको सिंपल लिख लेना है और आपको सिंपल उसको क्लोज कर देना है, ठीक है। तो आइए इसको सेव करके देखते हैं, इसका, इसको रन करके।
तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हो कि पहला जो मैंने दिखाया आपको बोल्ड, उसके बाद दिखाया मैंने इटलिक और उसके बाद दिखाया आपको मैंने एच डी टी का अंडरलाइन, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो गाइस कि मैंने जैसे लिखा एच डी टी मेरा वर्ड है, उसके नीचे मैंने उसका यू एल टैग यूज़ किया, तो यू एल टैग में आप देख सकते हो उसके सिंपल उसके नीचे एक अंडरलाइन आ गई है। और जो दूसरा वाला आपने यूज़ किया इंसर्टेड टेक्स्ट गाइस, उसको भी आप देख सकते हो यहाँ पे उसकी भी जो ये लाइन है उसके भी नीचे सेम अंडरलाइन आ गई है। तो गाइस इसका बहुत ही अच्छा इस्तेमाल है। अब मैं कोई एग्जांपल देता हूँ, उसका filling in the blanks best example है इसका। तो आपको अगर फिलिंग इन द ब्लैंक्स अपने पेज पे रखना हो तो गाइस इसके लिए आपको यही यूज़ करना पड़ेगा अंडरलाइन टेक्स्ट। तो गाइस स्टार्ट कर, आइए देखते हैं नेक्स्ट वाला। तो गाइस नेक्स्ट जो है वो है मार्क टेक्स्ट। तो गाइस ये क्या करता है कि आप जो भी लेटर को हाईलाइट करना चाहते हो अपने पेज पे तो वो उसको मार्क कर देगा और लोगों को एकदम ईजिली दिखेगा। मैं आपको एक एग्जांपल दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैं सिंपल यहाँ पे मार्क लूँगा। मार्क लिखना बहुत ईजी है गाइस, जो मार्क है वो उसको सिंपल आपको मार्क ही लिखना है यहाँ पे और कुछ नहीं करना है। एम ए आर के, ठीक है, एम ए आर के को लिखना है। फिर उसके बीच में अपना जो भी वर्ड है, जैसे कि मैं यहाँ पे एच डी टी लूँगा, सारे में मैंने एच डी टी लिया तो यहाँ पे मैं एच डी टी लूँगा और इसको सेव कर देता हूँ और सिंपल आपको लास्ट में मार्क को क्लोज करना है, ठीक है। तो आइए देखते हैं इसको रन करके। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो कि एकदम लास्ट में आप देख सकते हो मेरी जहाँ पे मेरा कर्सर है यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सिंपल आपको दिखाई दे रहा है एच डी टी एक पूरे येलो के येलो कलर के बैकग्राउंड है उसका। तो इसको गाइस मार्क बोलते हैं कि ये मार्क हो गया। तो गाइस ये वेब पेज पे एकदम क्लियर दिखता है। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने जो आपको ओवरव्यू दिखा था उसमें भी यहाँ पे मार्क टेक्स्ट है, तो कितना इजीली यूनिक दिखता है और लोगों को पता चलता है कि इस टेक्स्ट पे इन्होंने हाईलाइट किया तो ये टेक्स्ट ज़रूर पढ़ते हैं लोग, ठीक है। तो इसका यूज़ यही है। तो आइए आगे बढ़ते हैं। तो गाइस आगे देखते हैं स्मॉल टेक्स्ट, ठीक है। तो स्मॉल नाम से तो आप समझ ही गए होंगे कि जो अपनी रेगुलर साइज होती है उससे थोड़ा स्मॉल साइज में अपने टेक्स्ट लिख पाएंगे, ठीक है। तो स्मॉल को यूज़ करना बहुत ईजी है, आपको सिंपल स्मॉल की स्पेलिंग लिखना है, उसको क्लोज कर देना और बीच में अपना वर्ड लिख लेना है। बाकी जिससे ही वैसे ही आपको स्मॉल लिखना है, फिर स्मॉल के बीच में अपना वर्ड लिखना है और उसको स्मॉल उसको उसके बाद क्लोज कर देना है। तो गाइस स्मॉल को रन करके देखते हैं। तो गाइस स्मॉल को रन करके देखते हैं तो आपको डिफरेंस समझ में आ जाएगा। यहाँ पे जहाँ पे मेरा कर्सर है वहाँ पे आप देख सकते हो कि जो रेगुलर साइज आती है वर्ड्स की उससे थोड़ा स्मॉल है। यहाँ पे आप देख सकते हो, बाजू में देख सकते हो और उसके बाजू में देख सकते हो कि स्मॉल टेक्स्ट कितना छोटा आता है, ठीक है। तो इसको आपको जहाँ पे यूज़ करना हो आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हो। जहाँ पे आपको छोटा टेक्स्ट दिखाना हो तो यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हो इस इस फॉर्मेट को, ठीक है। तो आइए आगे बढ़ते हैं। तो गाइस आगे देखते हैं डिलीटेड टेक्स्ट। तो गाइस डिलीटेड टेक्स्ट का यूज़ क्या है कि अगर आपने कुछ वेबसाइट में गलत लिख दिया उसको डिलीट करना हो लेकिन लोगों को पता चले कि मैंने पहले ये लिखा था, उसका फिर उसको आपके पास उसने सुधारा, तो वो सुधारा तो डिलीटेड टेक्स्ट क्या करेगा कि सिंपल वो एक सेंटर में एक लाइन कर देगा जिससे लोगों को पता चलेगा ये ये टेक्स्ट उन्होंने गलत लिख दिया था, तो उसके बाद अपने नया अपना टेक्स्ट लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं डिलीटेड टेक्स्ट आपको एक एग्जांपल दिखाता हूँ। तो गाइस डिलीटेड टेक्स्ट लिखना बहुत ही ईजी है। जो डिलीट की जो पहले इनिशियल लेटर आते हैं डी ई एल, बस आपको वही लिखना है डी ई एल, और उसके बाद बीच में अपना वर्ड लिखना रहता है। मैं यहाँ पे एच डी टी ले लूँगा, ठीक है। इसको मैं सेव कर लेता हूँ, इसको रन करके देखते हैं अपने।
तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हो कि स्मॉल लेटर के बाद मैंने यहाँ पे लिखा है तो आप देख सकते हो कि ये कैसा मेरा कर्सर पे आप देख सकते हो कि ये कैसे एक बीच में लाइन आ गई तो लोगों को पता चला कि ये वर्ड कैंसिल है यहाँ पे। उसके बाद अपना अपना वर्ड लिख सकते हैं रेगुलर ठीक है? तो गाइज़ वो आप पर डिपेंड है कि आप इसको कहाँ पे यूज़ करें। तो आइए बस आगे बढ़ते हैं। तो गाइज़ अब देखते हैं सुपरस्क्रिप्ट एंड सबस्क्रिप्ट टेक्स्ट के बारे में, ठीक है? तो guys superscript and subscript text है क्या? तो guys superscript and subscript text कैसे लिखते हैं कि अगर आपको जैसे कि मैथ्स का एक प्रॉब्लम लिखना हो टू इस टू थ्री या फिर थ्री इस टू थ्री तो गाइस रेगुलर अपने लिखेंगे थ्री इस टू थ्री लिखने जाएँगे तो यहाँ पे मैंने लिख दिया थ्री थ्री तो देखते हैं कि वो कैसा दिखता है यहाँ पे, ठीक है? तो यहाँ पे मैं अगर इसको रिफ्रेश करूँगा तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो कैसा दिख रहा है थ्री थ्री ठीक है? तो गाइस इससे सुपरस्क्रिप्ट से क्या होगा कि ये जो थ्री बाजू का जो थ्री है, ये वाला थ्री वो थ्री के ऊपर आ जाएगा, ठीक है? एक मिनट में आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे मैं सिंपल लिख लूँगा। सुपरस्क्रिप्ट को लिखना बहुत ही ईजी है। यहाँ पे आपको जो सुपर के जो सुपर के जो तीन इनिशियल लेटर होता है, पहले वो लिखना आपको एस यू पी उसके बाद बीच में अपना वर्ड जैसे कि मैं थ्री टू थ्री यहाँ पे लिखूंगा तो मैं यहाँ पे सिंपल सेव कर दूंगा और इसको क्लोज भी करना है आपको सुप को, ठीक है? तो यहाँ पे आप अब देख सकते हो कि थ्री टू थ्री कैसे आ गया मतलब ये पूरा भी मैथ का प्रॉब्लम लग रहा है, ठीक है? तो इसको आप जैसे आपको जिस, जैसे तरीके से यूज़ करना है वो आप अपनी चॉइस की तरह से यूज़ कर सकते हो, ठीक है? और सबस्क्रिप्ट का क्या होगा कि ये जो थ्री ऊपर लिखा हमने वो थ्री नीचे हो जाएगा थ्री से, ठीक है? तो यहाँ पे मैं सबस्क्रिप्ट का ले लूँगा, ठीक है? तो यहाँ पे मैं थ्री ले लूँगा। और सबस्क्रिप्ट को लिखने भी बहुत ईजी है, जो उसके तो पहले तीन इनिशियल लेटर है सबके एस यू बी उसको लिखना है, उसको फिर क्लोज कर देना है, उसके बीच में अपना वर्ड लिख लेना है जो भी आपको चाहिए। तो यहाँ पे मैं सेव कर लूँगा। तो यहाँ पे सेव करने के बाद आप नीचे एकदम देखोगे थ्री इस टू थ्री यहाँ पे आपको दिखेगा, सॉरी थ्री इस टू थ्री नहीं, यहाँ पे थ्री है उसके नीचे थ्री है, ठीक है? तो गाइस आपको जैसे भी लिखना है वो आप लिख सकते हो, आपको जैसे यूज़ करना है वो आपके ऊपर डिपेंड है, आप कैसी आइडिया से यूज़ करते हो इससे वो आपके ऊपर डिपेंड है, ठीक है? तो गाइज अब मैं आपको बताऊंगा स्टाइल टैग के बारे में। तो गाइज स्टाइल टैग होता क्या है? तो स्टाइल टैग को अगर गाइज मेरे को यहाँ पे जैसे कि मेरा अभी पैराग्राफ है तो पैराग्राफ में मेरे को कलर चेंज करना हो या फिर साइन चेंज करनी हो तो वो आप सी एस एस से तो कर ही सकते हो, लेकिन अगर आपको इन इससे इस, इसी जो टैग से अगर आपको चेंज करना तो उसके लिए आपको स्टाइल यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है? तो मैं आपको पहले उसको स्टाइल टैग को लिखते कैसे वो मैं पहले आपको बता देता हूँ, ठीक है? तो यहाँ पे गाइज आपको सिंपल उसके पहले जो भी टैग नेम है, जैसे कि पी है जो भी है वो यहाँ पे टैग नेम लेना पड़ता है, फिर उसके बीच में टैग नेम को क्लोज भी करना होता है यहाँ पे, ठीक है? और उसके बीच में अपने को ये जो टैग नेम है उसमें अपने को स्टाइल लिखना होता है, स्टाइल, ठीक है? स्टाइल के बाद इज इक्वल टू कोटेशन, उसके बाद यहाँ पे प्रॉपर्टी, जो भी प्रॉपर्टी आपको यूज़ करना है जैसे फंड साइज, फिर फंड कलर या फिर जो भी यूज़ करना है वो यहाँ पे कलर, बैकग्राउंड कलर है, सब यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, ठीक है? फिर यहाँ पे कॉलन, ठीक है? कॉलन के बाद यहाँ पे अपना वैल्यू लिखेंगे और वैल्यू के बाद अपने सेमी कॉलन लिखेंगे, ठीक है? तो गाइस ये होता है स्टाइल अगर करना हो तो वैसे इसी के तरह से अपने इससे फॉलो करके कर सकते हैं, ठीक है? तो यहाँ पे मैं नीचे सिंपल आपको दिखाऊंगा, यहाँ पे मैं स्टाइल लूँगा, मेरे को यहाँ पे कलर चेंज करना है, ठीक है? तो मैं यहाँ पे स्टाइल लूँगा, ठीक है? सॉरी स्टाइल का स्पेलिंग मैंने गलत लिख लिया। तो यहाँ पे मैं स्टाइल लूँगा इज इक्वल टू फिर डबल कोटेशन फिर उसके अंदर मेरे को कलर चेंज करना तो यहाँ पे सिंपल कलर लूँगा, ठीक है? कलर के बाद एक कॉलन लूँगा सेमी कॉलन लूँगा सॉरी कॉलन लूँगा, फिर उसके बाद मैं यहाँ पे लूँगा सेमी कॉलन सेमी कॉलन अपने जो कलर लिखना है उसके बाद। तो यहाँ पे मैं जैसे ब्लू लिख दिया हूँ ब्लू के बाद सेमी कॉलन उसको सेव कर लूँगा। तो यहाँ पे मैं जैसे ही रन करूँगा तो आप ऊपर देख सकेंगे कि ये चेंज हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है? तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये कलर जो है वो ब्लू हो गया, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो यहाँ पे मेरे को कलर चेंज होगा तो उसके बाद मेरे को इसको कलर चेंज नहीं करना, मेरे को इसकी साइज़ बढ़ानी है, ठीक है? तो इसकी साइज़ कैसे बढ़ाते हैं? तो इसको सिंपल मैं यहाँ पे इसको पहले तो बैक स्पेस कर लूँगा। फिर यहाँ पे सिंपल आपको लिखनी है फंट फिर एक डैश उसके बाद लिखनी है साइज़ और आपको जो भी साइज़ चाहिए उसे कॉलर कॉलन के बाद, यहाँ पे कॉलन के बाद आपको जो भी साइज़ जैसे कि मेरे को सिक्सटी पिक्सल चाहिए तो मैं यहाँ पे सिक्सटी पिक्सल्स लिखूँगा। और यहाँ पे मैं लूँगा ये एक सेमी कॉलम रख दूँगा, ठीक है? तो मैं इसको सेव कर लूँगा। तो यहाँ पे आप देखते हैं कि रिज़ल्ट कैसा है। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं मेरा ब्लू जो कलर था वो चला गया और यहाँ पे मेरा तो टेक्स्ट है वो सिक्सटी पिक्सल्स आ गया। तो अगर इसी, इसी तरह आप आ, इसका यूज़ कर सकते हो स्टाइल टेक का इसी तरह आप यूज़ कर सकते हो ठीक है? तो गाइस मैं होप करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो गाइस प्लीज़ इसको लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। गाइस एक और बात कि आप हमको फेसबुक ट्विटर सब पे फॉलो कर सकते हो। जो सोशल मीडिया के लिंक्स है वो सारी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो गाइस ज़रूर हमें फॉलो करना उस पर और गाइस हमारा एक और चैनल है जिसका नाम है hindidevtuts official, जो मैंने पहले के वीडियोस में बताया ही आपको कि कैसे इसको फॉलो करते हैं। ठीक है तो गाइस प्लीज़ आपका यूट्यूब में सर्च करिए hindidevtuts official और उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले। वहाँ पे भी हम आपके लिए ऐसे ही वीडियोस लाते रहेंगे गाइस। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद।